Hi everyone, welcome to abhimanu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. एक ऐसी सीरीज जहां पे हम लोग करंट अफेयर्स को डिस्कस करते हैं बहुत ही प्रिसाइज तरीके से, बहुत ही टू द पॉइंट तरीके से फॉर your prelims examination. ऐसे टॉपिक्स को आप तक लेके आया जाता है जहां पे जो कंटेंट है उसको भी बहुत प्रिसाइज किया जाता है और उसके बाद में उनके ऊपर जो सवाल अगर कोई आपके प्रीलिम के अंदर आता है तो आप उसको ज़रूर ज़रूर जो है आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। इस तरीके से ये जो सीरीज़ है उसको डिज़ाइन किया गया है। And if you wish to cover current affairs holistically, जिसमें आपका pre as well as mains दोनों जो है वो कवर हो जाएं, so there is this course which is already going on. It is available in both offline and online format. और इसके थ्रू जो है आपका जो करंट अफेयर्स हैं ये आपके प्री एंड मेंस दोनों के लिए जो है वो कवर हो जाएंगे। और बेसिकली तीन टाइप, थ्री प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी जो है इसके अंदर आपको मिलती है जिसके थ्रू ये चीज कवर होती है। Number one, you get a class which, which is held every Saturday and Monday, जिसके अंदर जो प्रीवियस वीक होता है उसके करंट अफेयर्स को क्लास में एक रजिस्टर मेंटेन किया जाता है, उसके अंदर लिखवाया जाता है, जिसके अंदर आपका प्री और मेंस दोनों चीज़ें कवर हो जाती हैं। और जितनी भी करंट कंट्री में डिबेट्स चल रही होती हैं, है ना, आ, कुछ भी जो नया हो रहा होता है जिसके ऊपर जिसकी रेलिवेंस मेंस में भी है, जिसकी रेलिवेंस स्टैटिक में भी है, ultimately it is said that UPSC का सारा syllabus it is derived from static via your current affairs, है ना। तो ये क्लास को उस तरीके के उसको दिमाग में रख के उसके हिसाब से कंडक्ट किया जाता है और आपका कंटेंट बहुत ही प्रिसाइज फॉर्म के अंदर इस क्लास के अंदर प्रोवाइड किया जाता है। Second, you get weekly PDFs, जो कि आपके अभिपीडिया के डैशबोर्ड के ऊपर आपका एक अकाउंट बनेगा, वहां पे जो है आपको वीकली पीडीएफ्स मिलती रहेंगी। उस वीकली पीडीएफ के अंदर जो पूरे हफ्ते के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होते हैं उनका उनका एक डॉक्यूमेंट जो है पीडीएफ फॉर्म में आपको मिलता है, जिसके अंदर ऑलरेडी स्टैटिक पोर्शन की रिसर्च भी डन होती है, डायनेमिक पोर्शन जो करंट का पोर्शन आया वो भी डन होता है, ताकि आपके पास जो काम रहे वो सिर्फ सिर्फ पढ़ने का और समझने का रहे, इधर उधर भाग के रिसर्च करने का ना रहे, और अपनी जो एनर्जी है आप उसको स्टैटिक के अंदर लगा सकते हैं, अपनी जीएस के अंदर लगा सकते हैं। ये आपका एक टूल हो जाएगा आपके पास, एक अस्त्र हो जाएगा, एक वेपन हो जाएगा आपके हाथ में to fight off the current affairs. क्योंकि एक बहुत बच्चों को बहुत ही डरावना सा मॉड्यूल लगता है ये कि करंट अफेयर कवर कैसे करने हैं, ये सोर्स भी कर लें, वो सोर्स भी कर लें। तो सारे सोर्सेज करने की जगह ये जो एक पर्टिकुलर कोर्स है इसके अंदर ऑलरेडी सारी चीज़ें छांट के जितने सोर्सेज आप इमेजिन कर सकते हैं सब कुछ कवर होने के बाद में ये जो कोर्स है वो आपके लिए तैयार किया गया है और इस तरीके से चलता है। Number three, you get weekly test as well.
तो जो आपके वीकली टेस्ट होते हैं उनके बाद में जो आपने बाकी चीजें की होती हैं वो एक तरह से फोर्टिफाई हो जाती हैं एंड your current affairs का मामला is done. You can be sure कि इसके बाद इससे बाहर कोई करंट अफेयर जो है यूपीएससी एग्जाम के अंदर नहीं आएगा। जस्ट इन केस अगर आता है तो वो कोई ऐसा करंट अफेयर होगा जिसको छोड़ना ही होगा स्ट्रेटेजिकली, है ना, जो ऑल ओवर इंडिया कोई भी जो है वो नहीं कर पाएगा। और फॉर you guys जो अभी वीडियो देख रहे हैं, you get a seven days free trial for this course. आप एक बारी क्लास लगाइए और आप देखिए क्लास में कि कैसा माहौल चलता है, क्या चलता है, और आप फ्री ऑफ कॉस्ट ये ट्रायल है, आप ट्रायल लीजिए and then see for yourself. और अगर मान लो अगर आप क्लास नहीं भी ज्वाइन करते हैं तब भी आपका बहुत फायदा हो जाएगा कि करंट अफेयर्स को अप्रोच कैसे किया जाता है, what is the strategy and what is the thought process behind it. तो ये सब चीज़ें भी आप इस क्लास के अंदर जो है वो सीख सकते हैं। आप ट्रायल लेके देखिए, link is in the description, आप चेक करेंगे आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएगा। चलिए आज चलते हैं हम आज के टॉपिक पे अभी, that is Surya Nutan. नूतन का मतलब जो आ, हिंदी में मतलब होता है that means नया और नवीन, है ना, it it means something new. तो Surya Nutan, Surya Nutan अपने आप में क्या है, it is basically an indoor fixed solar cooker. Let me repeat, indoor solar cooker, है ना। तो वो देखते हैं हम कि ये क्या है, कैसे काम करता है, किसने बनाया है, वो सब चीजें देखते हैं। चलिए कॉन्टेक्स्ट देखते हैं। The formal launch of Indian Oil Corporation, यानी कि आईओसी ने इसको लॉन्च किया है। सूर्य, स्पेलिंग एरर है, Surya Nutan solar cooker, solar cook stove, है ना। कब हुआ ये? इंडिया एनर्जी वीक 2023 में, है ना, वहां पे ये लॉन्च हुआ था। That is all, context सिर्फ इतना सही है, इसका इसका भी लॉन्च हुआ है। चलिए हम आगे चलते हैं, देखते हैं कि ये चीज क्या है। Surya Nutan, Surya Nutan is a stationary, rechargeable and always kitchen connected indoor solar cooking, है ना। It's a solar cooker, है ना, कुकिंग मेथड है ये, और इंडोर है, स्टेशनरी, रिचार्जेबल, है ना। अगर मैं आपको इसकी पिक्चर दिखाऊं, अगर if you can see, this is how it looks, है ना। और, और देखते हैं इसके बारे में। डेवलप्ड बाय आईओसी। तो इन केस अगर आप कोई स्टेट का एग्जाम दे रहे हैं ना, लाइक पीसीएस, एचपीएस या अपनी स्टेट का कोई एग्जाम दे रहे हैं, तो वहां तो आपको डायरेक्टली पूछा जाएगा कि या तो पूछ लेंगे कि Surya Nutan as recently seen in news is a, है ना, और नीचे चार ऑप्शन देंगे कि फलाना फलाना प्लान है, ये एक सोलर कुकर है, या ये क्या है, है ना। तो एक सवाल तो आपका डायरेक्टली वहां से बनेगा। दूसरा सवाल जो इस टॉपिक के अंदर बनता है that is कि किसने डेवलप किया है, है ना, that is Indian Oil Corporation.
मतलब इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने और भी ऐसे प्रोजेक्ट्स किए हैं जो कि रीन्यूएबल एनर्जी की तरफ पुश कर रहे हैं and it is in line with India's targets जो हम रीन्यूएबल की तरफ जा रहे हैं, जो इंडिया ने टारगेट सेट किया है। आप कमेंट्स में जरूर लिख के बता सकते हैं कि राइट now India का क्या टारगेट चल रहा है रीन्यूएबल एनर्जी को लेकर, है ना, और नेट कार्बन न्यूट्रलिटी और इन सब का जो टारगेट है वो क्या है, इंडिया के आईएनडीसी क्या है करंटली, जो अभी रिसेंटली अपडेट हुए हैं बाय the way. Working के Surya Nutan works in a hybrid model, again ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूपीएससी अगर पूछेगा तो वो पूछेगा इसके uh, बहुत सारे ऑप्शन बना के, बहुत सारे वो देके कि which of the following of the statements regarding Surya Nutan is true या फिर which of the following statements are untrue, है ना। तो तीन सही स्टेटमेंट देके गलत स्टेटमेंट देगा, तो उस केस के अंदर ये इंपॉर्टेंट है। It works in a hybrid mode, that is can work both on both solar and auxiliary energy sources simultaneously. Auxiliary energy source मतलब आपकी प्लग में से बिजली डायरेक्टली, है ना, इलेक्ट्रिसिटी के through, which makes it a reliable cooking solution. देखिए अब सोलर और ऑक्सिलरी एनर्जी बोथ सोर्सेज दे दिए हैं, मतलब कि in case solar energy is not available तो उस केस के अंदर ये तब भी चलता रहेगा, कहने का मतलब इसका ये है। That is why significance में आता है इसका Surya Nutan can be used in all weather and seasons including when the sun is not available for long durations और for continuous day such as monsoon या फिर एक्सट्रीम विंटर्स के अंदर, जैसा नॉर्थ इंडिया में एक्सट्रीम विंटर्स के अंदर आपको दिसंबर एंड से लेके आपको जनवरी मिड तक you you do not see the sun mostly, है ना, प्लेन एरिया इसके अंदर खासकर, है ना, फॉग की वजह से। तो उसकी ये बात कर रहे हैं कि उस केस में भी ये ऑल वेदर स्टोव है। Insulation design of Surya Nutan minimizes radioactive and conductive heat losses. Insulation बहुत अच्छी की है तो आपको जो हीट लॉस है वो आपको इसमें नहीं होता। Surya Nutan is a low और no maintenance system and the product has a long life. तो देखते हैं कैसे। The stove which entails a one time procurement cost and has zero maintenance is being touted as a substitute for fossil fuels. Obviously, it does not have a traditional battery. It does not have a traditional battery. Not है इधर. It does not have a traditional battery. इसके अंदर थर्मल बैटरी का यूज हुआ है। In case you don't know what thermal battery is, I will try and post another video about thermal batteries. Meanwhile, you can search it और अपने लेवल पे थोड़ी रिसर्च करके रख लीजिए, just in case I am unable to post it. That needs replacement. Also the solar panel panel has a life of 25 years. तो मतलब लॉन्ग टर्म सोल्यूशन दिया हुआ है। सी यहाँ पे अभी हमारा जो प्रीलिम्स का काम है वो डन हो गया है, है ना। अब ये थोड़ा सा बोनस कंटेंट कह सकते हैं इसको। इंडिया में क्यों हो रहा है ये, है ना, ऐसा क्या है कि इंडिया को इसको लॉन्च करना है और इंडिया में ये चीज हो रही है। Let us सी कि थोड़ा सा बैकग्राउंड, थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट, थोड़ा सा स्टेटिस्टिक्स इस मामले में।
India's share in global energy consumption will rise from 7 to 14% by 2050, है ना। और जैसा मैंने आपको पहले बताया कि इंडिया के कुछ I N D Cs हैं, है ना, और रिन्यूएबल एनर्जी को लेके कुछ टारगेट्स हैं, तो अगर ग्लोबल एनर्जी में कंजम्पशन इंडिया की राइज होने वाली है, ये आई ई ए का डाटा है बाय द वे, तो अगर ग्लोबल, अ, शेयर हमारा इंक्रीज होने वाला है, है ना, तो हमें थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा कि हम अपनी एनर्जी कंजम्पशन किस तरीके से कर रहे हैं, which includes using of L P Gs, liquid petroleum gas, जो हम एज अ गैस सिलेंडर घर पे यूज करते हैं, तो उसके रिप्लेसमेंट के तौर पे आपको जो है ये Surya Nutan वहाँ पे यूज होगा। और ये रहा उसका बैक करता हुआ उसकी स्टेटमेंट, ये रहा उसका stat. IEA predicts that India will account for 25% और 1/4, 25% of energy demand growth from 2020 to 2040, यानी कि 2020 से लेकर 2040 के बीच में जितनी डिमांड राइज होने वाली है, एक चौथाई हिंदुस्तान की होगी, एक चौथाई इंडिया की होगी उसमें। India's oil and gas demand will triple by 2050, gas consumption to grow threefold by 2030, share of gas in energy mix to rise from 6.3% today to 15% by 2030. तो अगर ये सारी चीजें इंक्रीज हो रही हैं तो such kind of innovations are highly required and they are very timely as well. So this is today's topic. My name is Rohit Garcha and let me tell you about Abhimanyu IAS. It is a platform which prepares you for your UPSC and various PCS examinations. See, it has more than 23 years of experience in this particular field and has given out more than 2200 positive results since 1999. Thank you so much for watching. My name is Rohit Garcha and this series is called To The Point.